गाइस, ये the Derma Co company का 3% niacinamide foaming daily face wash. Hello everyone, welcome to our channel BEAUTYtipsyachika. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं करने वाली हूँ the Derma Co 3% niacinamide foaming face wash का रिव्यू। तो गाइस, इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस face wash के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, कौन सी स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं, क्या ये सच में वर्क करता है एंड क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। Then मेरे साथ इस face wash का कैसा एक्सपीरियंस रहा है, ये सारी बातें मैं आपको बताने वाली हूँ इसी वीडियो में। बस आप हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल बटन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो करते हैं अपनी वीडियो को start without wasting time. Guys, ये the Derma Co company का 3% niacinamide foaming daily face wash है। तो इसी तरह की ये पंपिंग बॉटल में आता है, जैसे कि आप देख रहे हो, और इसके अंदर जेल भरा होता है, लेकिन जब हम इसको अपने हाथ पे निकालते हैं तो ये फॉर्मिंग फॉर्म में बाहर आता है, तो इसीलिए इसका नाम फॉर्मिंग face wash रखा है। और, अ, ये face wash के जो प्राइस है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ है, हंड्रेड एम एल की क्वांटिटी के साथ आपको ये मिलता है। एंड ये सल्फेट फ्री है, पैराबेन फ्री है, मिनरल्स ऑयल फ्री है एंड, अ, ये सारी चीज़ें इसमें बिल्कुल नहीं है। तो ये बिल्कुल वेगन है, जैसे कि डर्माटोलॉजिस्ट टेस्टेड भी है। एंड ये face wash सूटेबल है फॉर ऑल स्किन टाइप, लेकिन मैं जितना मुझे फील हुआ है तो ये face wash जो है एक्ने प्रॉन स्किन वालों के लिए एंड जिसकी जिन लोगों की स्किन अनइवन skin tone होता है उन लोगों के लिए ये face wash ज़्यादा अच्छे से वर्क करता है। अब बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स की। थ्री इंग्रेडिएंट्स इसके मेन है, जिसमें फर्स्ट है थर्ड 3% Niacinamide, जो कि बी थ्री का ही फॉर्म है और जो हमारे फेस पर दाग धब्बों को एंड एक्ने एंड ब्लेमिशेस के मास्क को रिड्यूस करता है, हमारी स्किन को, अ, इवन बनाता है एंड हमारी स्किन से पर जो इरिटेशन होती है उसको भी सूथ करता है। तो Niacinamide जो है हमारी स्किन पर इस तरीके से वर्क करता है। सेकंड जो इसका इंग्रेडिएंट्स है वो है Glycolic Acid, जो कि हमारी स्किन को डीप क्लीन करने का काम करती है, हमारी स्किन से dirt को रिमूव करती है एंड हमारी स्किन पर वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स होने से बचाती है और हमारी स्किन को रेडिएंट ग्लो देती है। तो Glycolic Acid हमारी स्किन पर बहुत अच्छा वर्क करती है और इसके अंदर Glycolic Acid है तो ये हमारी स्किन पर बहुत अच्छा इफेक्ट डालता है। थर्ड जो इसका इंग्रेडिएंट्स है वो है Glycerin, जो कि हमारी स्किन को ड्राइनेस से बचाती है एंड हमारी स्किन को सॉफ्ट एंड सफल बनाती है और हमारी स्किन को हाइड्रेट रखती है, हमारी स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देती, हाइड्रेट रखती है।
तो मैं दिखाती हूँ आपको ये कैसे आप अप्लाई करना है। पंप की हेल्प से आपको face wash अपने हाथ पर लेना है एंड अपने फेस पर अप्लाई करना है। इसका टेक्सचर बहुत ही क्रीमी क्रीमी है और ये फ्रेगरेंस फ्री है, मतलब बहुत ही माइल्ड सी इसमें फ्रेगरेंस है जो कि इरिटेशन बिल्कुल नहीं करता। आपको अगर फ्रेगरेंस एलर्जी है तो आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही माइल्ड, बहुत ही धीमी धीमी इसके अंदर फ्रेगरेंस है, बहुत ही अच्छी। एंड आपको इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा लगेगा, बहुत क्रीमी क्रीमी इसका टेक्सचर है। आपको अपने फेस पर अप्लाई करना है एंड अपना मसाज करना है एक मिनट के लिए। आपको बहुत अच्छा फील होगा, ऐसा लगेगा जैसे इसका टेक्सचर जो लाइक का मलाई के जैसा है, आप बहुत क्रीमी क्रीमी, तो आपको बिल्कुल भी इरिटेशन फील नहीं होगा। बहुत ही अच्छा आपको लगेगा जब आप इसको अप्लाई करोगे अपने फेस पर। एंड आपको नॉर्मल वाटर से फेस को वॉश कर लेना है एक मिनट अप्लाई करने के बाद। उसके बाद आपको नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। तो आप देखोगे कि आपकी स्किन बहुत ही क्लीन फील, आपको क्लीन फील होगी, आपकी स्किन बहुत सॉफ्ट एंड सफल आपको दिखाई देगी एंड आपको अच्छा लगेगा, आपको एकदम आ, अच्छे से आ, लगेगा कि हाँ मेरी स्किन बिल्कुल क्लीन हो चुकी है एंड आपको अपनी स्किन बहुत हेल्दी फील होगी। तो अगर आप इसके बेस्ट रिजल्ट चाहते हो आ, तो आपको ये कम से कम थ्री मंथ्स यूज़ करना है रेगुलर, आ, क्योंकि अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को परचेज़ करते हो और उसका रिज़ल्ट आप चाहते हो कि अच्छा रिज़ल्ट मिले तो आपको थ्री मंथ्स इसको यूज़ करना है और आपको आ, इसका fifty percent result within two week में आपको दिख जाएगा इसका रिज़ल्ट कि हाँ ये आपके ऊपर वर्क कर रहा है या नहीं। तो आप इसको परचेज़ करोगे तो उसके बाद आप दो हफ्ते इसको यूज़ करोगे तो आपको दो हफ्तों के बाद आपको आ, थोड़ा परसेंट कुछ कुछ परसेंट आपको रिज़ल्ट इसके दिख जाएंगे। तो आपको अच्छा लगेगा कि हाँ ये मेरी स्किन को सूटेबल है एंड हमारी मेरी स्किन पर ये वर्क कर रहा है। बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट्स की। साइड इफ़ेक्ट्स वाले इसमें कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट्स नहीं है जो हमारी स्किन को डैमेज करे या हार्म करे, तो साइड इफ़ेक्ट्स का मुझे ऐसा नहीं लगता कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी होंगे। ये बिल्कुल बहुत ही अच्छे इंग्रेडिएंट से बना हुआ है and paraben sulphate and mineral oil free है, तो काफ़ी अच्छा है। फिर स्किन वालों के साथ साथ ये और ड्राई स्किन वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं और जिनकी इनकी स्किन पर पिंपल हो रहे हैं, जिनकी स्किन पर दाग धब्बे हैं, वो सब लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ऑल स्किन टाइप सूटेबल है, लेकिन जिनकी स्किन पर पिंपल है अगर वो भी इसको यूज़ करेंगे तो उनकी स्किन पे जो पिंपल की प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। धीरे धीरे उनको अपनी स्किन में इम्प्रूवमेंट दिखाई देने लगेगा, तो उनके लिए बहुत अच्छी है क्योंकि पिंपल को रोकना, कंट्रोल होना बहुत बड़ी बात होता है। ज़्यादातर उन लोगों को face wash सूट नहीं होता कोई भी, तो ये face wash उनकी पिंपल की प्रॉब्लम को भी आ, कम कर देगा धीरे धीरे जब आप इसको रेगुलर यूज़ करोगे। ये आपको मॉर्निंग एंड इवनिंग दोनों टाइम यूज़ करना है।
देखा जाए तो इंग्रेडिएंट्स काफ़ी अच्छे इसमें डाले गए हैं और उनका रिज़ल्ट भी काफ़ी अच्छा होता है हमारी स्किन पर। हमको पता होता है Niacinamide और Glycolic Acid किस तरीके से हमारी स्किन पर वर्क करता है और कितना अच्छा एंड कितना पावरफुल इंग्रेडिएंट्स हैं ये दोनों, जो आजकल ये बहुत आ, हर प्रोडक्ट में ऐड होके आ रहे हैं। तो इस face wash में भी Niacinamide और Glycolic Acid डाले गए हैं और इस तरीके से ये हमारे स्किन पर वर्क करते हैं। तो इसका रिज़ल्ट जो है हंड्रेड परसेंट है। अगर आप इसको रेगुलर यूज़ करते हैं तो आपको इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छे से दिखाई देगा। तो मैं इसको यूज़ कर मैंने इसको यूज़ नहीं किया, हाँ मेरे घर में बंदा है, मतलब वो यूज़ कर रहे हैं, तो उसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा दिखा मुझे। ये काफ़ी यूज़ कर लिया है, फिर पच्चीस चौ पच्चीस छब्बीस दिन हो गए इसको यूज़ करते हुए और अब ये लास्ट में सिर्फ थोड़ी कम कम ही क्वांटिटी में बचा है। और तो मुझे इसका रिज़ल्ट उन्होंने बताया कि हाँ इसका रिज़ल्ट है, अच्छा है। अब ये सेकंड बॉटल भी उस, उसकी लेके आएंगे, तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ इसका रिव्यू शेयर करना चाहिए। तो इसलिए अगर आप भी स्किन आपकी स्किन पर भी दाग धब्बे हैं या फिर डलनेस है या फिर अनइवन skin tone है या फिर पिंपल निकलते रहते हैं, तो आप इस face wash को ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो Buy link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहाँ से इसको इजीली परचेज़ कर सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल, ताकि और भी प्रोडक्ट की रिव्यू आप तक सबसे पहले पहुँचे, उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। ओके गाइज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.